हेलो व्यूवर्स वेलकम टू माई यूटूब चैनल पालक एक ऐसी सब्जी है जो हमारे स्वास्ते के लिए बहुत ही लाबकारी है रेतीली जमीन को छोड़कर से सभी जमीन पर आप पालक की खेती को कर सकते हैं और पालक खाने में थोड़ा कड़वा और खारा लगता है लेकिन यह गुड़कारी रहता है दही के साथ पालक की पालक को खाने से इसमें इसके सारे नेचुरल जो गुड़ होते हैं वह सारे मिल जाते हैं क्योंकि पालक के अंदर ही इतनी सारी विटामिन होते हैं केवल इसमें विकिपीडिया के अनुसार इसमें केवल केल्सियम नहीं होता है बाकी सारे विटामिन और प्रोटीन वगएरा इसमें सब कुछ होता है क्योंकि इसमें आयरिन सबसे जdoes्ता है और आयरिन के होने से ये शरीर में रेड़ च्रौंध है और यादास्त को भी बढ़ाता है और शरीर में क Did कुमी को दूर करता है और रवति हिस्त्री औ को तो पालक बहुत ही अच्छा बताये और इस्टो दही के साथ ज्यादेता है इसे जदिते ही क्या जाता है और इसको एक आता है उसटो साफ चाहिए और लिए तो आप बच्छा पालग घ्रीग में बच्छे आफ़ा आई क्योंकि इसमें पेस्टिसाइड होते हैं तो आप इसको 1 2 3 4 5 सेकंड के लिए हाथ जैसे सिखता है ऐसे गरम पानी में डालिए और उसको जल्दी से निकालके आइस क्यूब डले हुए ठंडे पानी में डाल दीजिए किवल 5 सेकंड के लिए डालना है ज्यादा देन नहीं डा तो वह खाने लाइक हो जाता है आप उसको सलाग के रूप में अच्छे से खा सकते हैं और उसमें आप 1 कटोरी दही इसको काट लिजिए चाहे आप सावुत खा सकते हैं तो सावुत खा लिजिए कोई दिक्कत नहीं तो दोनों को काट के रख लिजिए ठंडा करने के बाद और फिर उसमे एककट्रिदः डाल लीजिये और थोड़ासा जीरा भुनावदा और थोड़ासा नमक ऑर थोड़ासा दाल का मसाला जो आपको पसंद हो जैसे चाट का मसाला नहीं दालना चाहिए क्एक जल से मैं यर सफ़से उता होता है औडही तो आज मिलें दाल टो क्च्छा पालक बहुत ज्यादा करता है और ज्यादा पॉक्ट पकाने से ना इसके थोड़े से नूटूर्न कम हो जाते हैं तो आप सद्वर्ण एप से और पका के खा सकते हैं अुब्रावन को बावर नहीं करना चाहिए पालक कोश्चा फ़ और पतलगें facts नहीं हो जाता है तो वह झालता है तो फोदे developers कम हो जाते हैं तो इसको थोड़ा कम ही पकाना चाहिए औहीं के साथ तो यह अम्रत के समान हो जाता है इतना फायदा करता है आपको इसमें सारे vitamin calcium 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 दही से calcium मिलता है और vitamin c वी मिलता है और सारे vitamin आके यह pocket Bang पालक और दनीया में होते हैं तो ये शरीर को बेट लॉस करता है यह यह जो रेमेडी है यह बेट लॉस में भी काम आती है और सारे नीटिस वी आपको दे जाती है । और इसके अलावा आप किसके तरह से पालक को को खा सकती हैं चाहach मीलाद यह क्क जाते हैं कंबिके का मिले भीटामी दैंस्यप है अगतर को भालक में पर्वैज्व क्रिकट अ कि ये प्रोटीन होता है और में बढ़ाने में लगा इता है ये बढ़ाने में वहे जारी होता है। और भी इत्बुति जो गुड़ पाये जाते हैं वह इन पर नहीं पाई जाते हैं यह जो नौर्मल सब्जी नहीं पाये जाते हैं लेकिन पालक में बहुत जादा गुड़ होते हैं यह गरवलती मौलाओं के लिए पाउष्टिकता से बहभाटबूर एक अच्छा बोजन है पालक उस उसे पालक को हर तरह से खाना चाहिए इससे मतलब सरीर में कून की मात्रा बढ़ती है और बच्चा स्वस्त होता है और जिन आतों के रोग में दस्ताद में भी पालक लाबदायक है पालक में खून बढ़ाने से ज्यादा ये खून को साब भी करता है और हड्डियों को ज्यादा आप इसका जूस बना के पी सकते हैं आप अकेले पालक का जूस पसंद नहीं हो तो आप इसमें टमाटा डालीजिए और चुकंदा डाल लीजिए और और भी चीज़े आती है इस मौसम में गाजा डाल लीजिए सब को मिक्स करके आप जूस बनाईए तो बहुत ही तो रोजाना पालक आप भी खाईए बच्चों को खिलाइए बड़े बजुर्गी भी खा सकते हैं वादा कोई भी किसी भी एज का व्यक्ति खा सकता है लेकिन इसको बहुत जादा नहीं खाना चाहिए एक कप एक व्यक्ति के लिए पालक काफी है एक कप पालक और एक कटो हो सकता है तो आई होप आपको मेरा यह वीडियो असंद आया होगा समझ आया होगा तो मेरी चैनल को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें